DHCP यानी कि डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल, इसकी जरूरत क्यों पड़ी? अब आपके घर में कंप्यूटर भी होगा, लैपटॉप भी होगा, टैबलेट भी होगा, मोबाइल्स भी होंगे। अब आप देखें इतने सारे डिवाइसेस हैं और जब भी आप इसको किसी प्राइवेट नेटवर्क में डालते हैं या किसी पब्लिक नेटवर्क में डालते हैं, जैसे इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं, तो इन सबको आईपी चाहिए। बगैर IP Address के तो काम नहीं चलेगा। तो IP Address को डालने का क्या तरीका है? मैनुअली डालते हैं या फिर ऑटोमेटिक भी डल सकता है। DHCP का पूरा मतलब है कि आप ऑटोमेटिकली इसमें आईपी डालेंगे। फर्ज कीजिए कि अगर आप मैनुअली हर बार जब भी कोई भी डिवाइस यूज करें और हर बार आपको इस तरीके से आईपी डालना पड़े तो कितनी दिक्कत हो जाएगी, कितनी परेशानी हो जाएगी। ये आईपी एड्रेसेस हैं जो प्राइवेट, अगर आप प्राइवेट नेटवर्क बनाना चाहते हैं तो आपको इन प्राइवेट आईपी के एड्रेसेस की जरूरत पड़ेगी और यही आपको इसमें दर्ज करना होगा। तो राउटर क्या करता है, जैसे अगर इंटरनेट का राउटर लें या आपके नेटवर्क का राउटर लें, तो करता यह है कि वो इस तरीके से आईपी DHCP का उपयोग करके आपके कंप्यूटर को ऑटोमेटिकली असाइन कर देता है, आपके स्मार्टफोन को ऑटोमेटिकली असाइन कर देता है। इसीलिए इसकी जरूरत पड़ी, मैनुअल ना कर सकें या नहीं करना चाहते, क्योंकि अगर बहुत बड़ा नेटवर्क हो गया तब आप क्या करेंगे, तब तो बहुत परेशानी हो जाएगी। अब देखिए इसमें ये एक नेटवर्क बना हुआ है, इसमें आपने आईपी डाल दी, इसमें आईपी डाल दी, इसमें आईपी डाल दी, इसमें आईपी डाल दी, सब में IP Address डाल दी। फर्ज कीजिए कि एक कंप्यूटर एक और जुड़ता है इस नेटवर्क में। अब इसकी आईपी आप कैसे देंगे? मान लीजिए इसमें आपने एक IP Address दे दिया, जैसे ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है, तो आपने इसमें one ninety two dot one sixty eight dot one dot five दे दिया, ठीक है। अब ये आईपी इसको मिल गया। मान लीजिए कि ये अपना कंप्यूटर जो है इस नेटवर्क से हट जाता है, तो आईपी, आईपी तो आप दे दिया आपने, तो आईपी आपने मैनुअली दिया और उसके बाद जब आईपी ये दे दिया तो ये तो फंस गया आईपी, इसको वापस कैसे लेंगे आप? तो इसके लिए ये होता है कि जो DHCP में DHCP server होता है उसके पास एक पूरा पूल होता है आईपी एड्रेसेस का, और ये जो आईपी एड्रेसेस हैं ये जो कंप्यूटर अभी अब यहां पर आया था उसको ये लीज कर देते हैं। ध्यान रखिएगा, लीज होता है पट्टे पे दिया जाता है, यानी कि जैसे आप किसी किराए पे दे रहे हैं तो आईपी किसी समय के लिए, किसी एक पीरियड के लिए आईपी असाइन हो जाती है, और उसके बाद जब वो कंप्यूटर चला गया, यानी कंप्यूटर अगर उस नेटवर्क से हट जाता है, तो ये जो आईपी आपने दी है इस पूल से वो रिक्लेम हो जाती है, यानी कि वो आईपी वापस आ जाएगी ताकि कोई और कंप्यूटर आए तो उसको ये आईपी दी जा सके। तो इसीलिए हमको डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल की जरूरत पड़ती है।